मूली को कच्ची या पका कर भी खाया जा सकता है मूली के बीच से प्राप तेल का उपयोग कई उत्पादों और स्वास प्रयोग के लिए किया जाता है मूली में कई ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे स्वास के लिए बेयत फायदे मन होते हैं तो आएए जानते हैं मूली के स्वास कारी फायदे दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें मूली में फोटो क्यामिकल्स और एंटोसाइनिसिस नामक तत्व पाये जाते हैं जो कैंसर के रिस्क को कम करता है मूली में एंटी हाइपटेसिस नामक गुण पाया जाता है जो उच्छ रक्त चाप को नियंतित करने में सहायक होता है इसमें पोटेशियम होता है जो ब्लेट प्रेशर नहीं बिगरने देता है मूली में पर्याप्त मात्रा में फाइवर होता है इसमें मौजूद तत्व इंसुलिन को नियंतित करते हैं जिससे शुगर लेवल नहीं बिगरता है अगर आपको हमेशा ही सर्दी और खासी की शिकायत परी रहती है आपको अपनी डाइट में मूली शामिल करने की जरूरत है मूली में एंटी कंजेक्स्टिफ गुर पाया जाते हैं जो कफ खत्म करता है मूली में डियूरेटिक गुर पाया जाता है जो किटनी के स्वास के लिए बहुत अच्छा होता है जो शरीर में विशाले तत्वों को निकलने में भी कारगर होता है मूली में अच्छी मात्रा में विटामिन A, विटामिन D, विटामिन C जैसे तत्व पाये जाते हैं जो की हमारी आखों की रोश्टी को बढ़ाता है रोजाना, सुबह, मूली खाने से आखों की रोश्टी बढ़ती है मूली में क्याल्चियम नामक तत्व पाया जाता है जो हमारी हड़ियों के लिए अच्छा होता है मूली का सेवन करने से हमारी हड़ि और हमारे दाथ मजबूत वस्थ स्वस्थ रहते हैं दोस्तों किसी भी बिमारी, पल या सबजी से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमें कमेंट करके बताएं मैं आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें हमारे चैनल इस्टे हल्दी को सब्सक्राइब करें थन्यवाद